Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Iman. आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं for fresher candidate only B Pharm और M.Pharm स्टूडेंट के लिए एक Vacancy है Macleods Pharmaceutical में। क्या Vacancy है डिटेल में डिस्कस करेंगे। और जैसे कि आप जानते हैं फार्मा रिगार्डिंग आपकी जितनी भी छोटी बड़ी Vacancy आती है सारी Vacancy के बारे में हम हमारे चैनल पर डिस्कस करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम बात करते हैं यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब, परमानेंट जॉब या इंडस्ट्री में जितनी भी आपकी जॉब आती है for fresher candidate, experience candidate, सारी Vacancy की अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिलती है। बात कर रहे हैं आज की Vacancy के बारे में, जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे walk in interview for the fresher candidate, यहाँ पे Vacancy है। आपका क्या इंटरव्यू डेट टाइम रहेगा उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले इस फार्मास्यूटिकल कंपनी का मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। Macleods Pharmaceutical अपने आप में एक बहुत ही बड़ा नाम है, one of the top most company of pharmaceutical in India. और यहाँ पे 140 डिग्रीज में एटलीस्ट 140 सॉरी 140 कंट्रीज में इनके जो है आ, माल जो है सप्लाईज होते हैं। तो मैक्लियोड्स फार्मा अपने आप में बहुत ही एक बड़ा नाम है, ठीक है। तो यहाँ पे Vacancy आई है फ्रेशर कैंडिडेट के लिए। देख जैसे कि आप देख पा रहे हैं क्वालिटी कंट्रोल और एनालिटिकल डिपार्टमेंट ये Vacancy है एम फार्मा और B Pharm कैंडिडेट के लिए, फ्रेशर ओनली है ना। फ्रेशर कैंडिडेट जो है वो यहाँ पे एलिजिबल है, यहाँ पे मैं बताना चाहूंगा। नेक्स्ट बात कर रहे हैं इसकी लोकेशन क्या रहेगी, तो नियर वापी गुजरात में यहाँ पे इसकी लोकेशन है। और यहाँ पे देखिए वॉक इन इंटरव्यू जो है होटल वुडलैंड्स में आपके वापी में ये इसका वॉक इन इंटरव्यू रखा गया है। इन कॉन्टैक्ट नंबर दे रखे हैं, जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट कुछ इंक्वायरी लेना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं। इंटरव्यू आपका 16/3 यानी कि वेनसडे है ना, 16 मार्च को रखा गया है, बिटवीन the now nine A M to four thirty P M, place hotel Woodwards Vapi Gujarat, जैसे कि हमने डिस्कस किया। और यहाँ पे एक और चीज लिखी हुई देखिए, candidate request to carry smartphone for online registration assessment. कुछ असेसमेंट रहेगा आपका, तो आपको स्मार्टफोन जो है वो कैरी करके ही जाना है। नेक्स्ट, अगर कोई कैंडिडेट जो है, देखिए लिखिए हुए इंटरेस्टेड कैंडिडेट हुआ not able to attend walk in interview, आप अपना सीवी जो है इस ईमेल एड्रेस पे भी भेज सकते हैं, हो सकता है इन फ्यूचर आपको कॉल किया जाए। नेक्स्ट बात कर रहे हैं यहाँ पे अगर कोई कैंडिडेट क्या क्या लेके जाने, तो आपको जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स है, आपका सीवी यानी कि करिकुलम विटे, रिज्यूम लेके जाना है और सारा सब कुछ आपको लेके यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू में पहुंच जाना है। अगर आप वॉक इन इंटरव्यू अटेंड नहीं कर पा रहे हैं तो आपको इस ईमेल एड्रेस पे आपको अभी के लिए आपका रिज्यूम जो है वो भी भेज देना है। चलिए, तो कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। कोई इंक्वायरी लेनी है आपको ये नंबर दे रखे हैं, आप यहाँ से ले सकते हैं। कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। ऐसे ही informative pharmaceutical date, news update, vacancy update, video lectures. Keep watching, stay.